तो आज का टॉपिक है गुस्सा। बहुत ही कॉमन सा टॉपिक है ना, तो चीज़ भी तो बहुत ही कॉमन सी है गुस्सा, जो हर एक ह्यूमन को आता है, ह्यूमन नेचर है, राइट। बट गुस्से को दो चीज़ स्पेशल बनाती है, पहला है टाइम, दूसरा है इंटेंसिटी। यस, गुस्सा कितनी देर के लिए है वो टाइम डिसाइड करेगा कि गुस्सा कैसा है। दूसरा है इंटेंसिटी, कि गुस्से की इंटेंसिटी कितनी हाई है। चलो समझ लिया कि गुस्सा नॉर्मल सी चीज़ है, तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम गुस्से से नहीं है, गुस्से में बोले गए शब्दों से है जो हम अपनों पे बरसाते हैं। हाँ, मतलब कहते समय गुस्से में सीधी सी बात है, गुस्सा एक कंडीशन होता है जो आप कह सकते हो कि हर जगह पढ़ा हुआ सुना है। दूसरों की गलती की सज़ा खुद को देना गुस्सा कहला सकता है। गुस्सा क्या होता है भाई, जहाँ पे माइंड हमारा काम नहीं करता और हमारी ज़ुबान बोलने से रुकती नहीं है, राइट। तो बस हमें यही समझना है कि हम बोल क्या रहे हैं, हम गुस्से में कितना बोल रहे हैं, क्यों बोल रहे हैं और किसको, मोस्ट इम्पॉर्टेंट किसको बोल रहे हैं, ठीक है। ये बहुत सुना है, मुझे ये लाइन बिल्कुल नहीं पसंद है। लोग कहते हैं गुस्सा तो अपनों पे ही उतारा जाता है। क्यों अपनों पे ही उतारा जाता है सिर्फ? मतलब स्ट्रेंजर जो आपके लिए कुछ नहीं कर रहा है, जिसको आप जानते तक नहीं हो, आप उससे बहुत प्यार से बात कर रहे हो, हर हर चीज़ अच्छा अच्छा, बट जो आपके लिए कर रहा है, जो आपको प्यार कर रहा है, उस पर आप गुस्सा दिखाते हो, गुस्सा करते हो, दैट इज़ ओके यार। उसको तो आपको और ही केयर और लव के साथ रखना है, तो उस पर गुस्सा मुझे ये बिल्कुल नहीं पसंद। दूसरा, ठीक है, लोग ये भी कहते हैं कि अगर हम अपनों को प्यार दिखाते हैं, अगर हम किसी को एक्सेप्ट करते हैं तो उसका गुस्सा भी करना चाहिए, तो गुस्सा करना चाहिए ना, गुस्सा एक्सेप्ट एक्सेप्ट करना चाहिए क्योंकि एक बहुत ही नॉर्मल सी चीज़ है। बट गुस्सा तब सही होता है जब गुस्सा जिस चीज़ पर आया हो उस पर ही रहे, गुस्सा जिस चीज़ के लिए है उस पर गुस्सा दिखे, उस पर उस पर बात करो, उस पर डिस्कशन करो, ख़त्म करो, दैट इज़ ओके फाइन। किसी और चीज़ का गुस्सा कहीं और पे निकल रहा है, किसी पर्सन के बारे में बात करने लगे, उसकी क्वालिटीज़ पर, आपके रिलेशन पर चीज़ें आ गई हैं, तो ये गुस्सा नहीं है, ये आप नहीं दिखा सकते हो, राइट। और मैंने एक स्टोरी सुनी थी जो मुझे बहुत इफ़ेक्टिव लगी मेरे लिए, तो भाई मैं क्या बताऊँ, अच्छी चीज़ है भाई, गुस्सा मुझे भी आता है, मैं नहीं कह रही हूँ कि मैंने स्टोरी सुन ली कि मुझे गुस्सा नहीं आता है, बट चीज़ें जब आप कंट्रोल करना चाहोगे ना, गुस्सा भी तो हो जाएगा, ठीक है। वो स्टोरी है गुस्से की कील, I hope कि आप लोगों ने सुना, ठीक है। तो उस पर आई थिंक वो बहुत ही इफ़ेक्टिव था मेरे लिए, मैंने काफ़ी कुछ समझा उससे और सीखा भी। बट क्या होता है गुस्से में ये सारी बातें अभी समझने में और सुनने में बहुत अच्छी लग रही है, बट जब गुस्सा आता है तो कुछ नहीं दिखता है, सिर्फ गुस्सा दिखता है और जिस पर हम उतार रहे हैं वो, राइट। मतलब ये सारी बातें ठीक है, हमारे दिमाग में होना चाहिए, हम एक बार समझे हैं, ठीक है। देखो मैं नहीं कहती कि एक दिन में चला जाएगा, ये एक दिन वाली चीज़ें तो नहीं है, बट कुछ महीनों वाली ज़रूर है, ठीक है। आप एक बार प्रैक्ट गुस्सा आएगा, ठीक है, आपने कंट्रोल नहीं कर पाए, आप नहीं समझ पाए आपने क्या बोल दिया, क्यों बोल दिया, it's okay fine. Next time जब आप, जब उस गुस्सा आने के बाद जब आपका गुस्सा शांत होगा, जब आप बैठोगे ना, तब आपको लगेगा कि जब जब आपको गिल्टी फील होगा, जब आपको गलत फील होगा कि मैंने कुछ ज़्यादा बोल दिया, मैंने गलत बोल दिया, मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, वो चीज़ फील हुई, उसको वहाँ पे समझो और सीखो कि नेक्स्ट टाइम होगा तो मैं ऐसा नहीं करूँगी, नहीं करूँगा, नहीं करूँगी, ठीक है। तब क्या होता है, जब आपका नेक्स्ट टाइम गुस्सा आएगा तो फिर क्या होगा, आप उतना तो कंट्रोल नहीं कर पाओगे, बट कहीं ना कहीं वो चीज़ अगर आपके दिमाग में होगी तो आप थोड़ा सा कंट्रोल कर पाओगे। फिर नेक्स्ट टाइम ऐसा होगा, ऐसा ऐसा करते करते आप गुस्से पे कंट्रोल कर लोगे। गुस्सा पे मतलब गुस्से पे कंट्रोल नहीं करना है हमें, गुस्से पे कंट्रोल नहीं करना है हमें, गुस्से में जो बोली जाने वाली चीज़ है, गुस्से की जो इंटेंसिटी है, वो सारी चीज़ें कंट्रोल करनी है। उसके बाद आप नॉर्मल हो जाएगा। गुस्सा यार आने दो ना, मतलब हर चीज़ हर चीज़ का फीलिंग होना चाहिए। गुस्सा बहुत अच्छी चीज़ होती है भाई, पेरेंट्स को ज़रूर होना चाहिए, वरना बच्चे बिगड़ जाते हैं।
हमने।
बच्चों के लिए बहुत काम की चीज़ है, ठीक है। सही और गलत थोड़ा सा तो फ़र्क होना चाहिए ना। और ये बाय the way, ये एक मुझे किसी ने कहा था कि यार इस पर बनाओ, तो मैंने वीडियो बना दी, ठीक है। I hope कि आपको भी मज़ा आया होगा गुस्से की बातें सुनकर, राइट। और एट लास्ट बस मैं यही कहूँगी, प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट। प्रैक्टिस से गुस्सा भी चला जाता है। यस, एक दिन में नहीं बट एक दिन ज़रूर। Okay, so yes, please keep practicing अगर आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। टिल then bye bye. और अगर आपको ये गुस्से वाली वीडियो पसंद आई हो तो please like share and subscribe. Till then bye bye.